सर्दियों के मौसम में पूरी हो या पराठे खाने में बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ गर्मा गर्म Muli ke paraathe ki recipe और इसके साथ बनाएँगे हम एक तीखी सी चटपटी हरे धनिए और टमाटर की चटनी। Muli ke paraathe खाने में तो बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं, लेकिन इसे बनाने में सबसे बड़ी दिक्कत ये आती है कि बेलते समय ये फट जाते हैं। तो आज मैं आपको वो सारे टिप्स और ट्रिप बताऊँगी जिससे आपके पराठे बिल्कुल नहीं फटेंगे और पहली बार में बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार होंगे। तो चलिए Muli ke paraathe बनाना शुरू करते हैं। तो पराठे बनाने के लिए सबसे पहले हम आटा गूंथ कर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर लिया है मैंने दो कटोरी गेहूँ का आटा, आधी छोटी चम्मच नमक, आधी छोटी चम्मच अजवाइन और यहाँ पर एक चम्मच तेल, ये थोड़ा सा हरा धनिया। सारी चीज़ों का आपस में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आटे में थोड़ा सा एक चम्मच तेल डाल देने से हमारे पराठे बिल्कुल सॉफ्ट बनकर तैयार होते हैं। और अब थोड़ा थोड़ा पानी डालकर यहाँ पर हम इसका बिल्कुल सॉफ्ट आटा गूंथ कर तैयार कर लेंगे, ताकि जब इसमें मूली की स्टफिंग भरें तो हमारे पराठे फटे ना। और ये देखिए यहाँ पर मैंने ये आटे को अच्छे से मसल मसल कर गूंथ कर तैयार कर लिया है। तो हम इसे ढक कर यहाँ पर 10 मिनट के लिए साइड में रख लेंगे और तब तक आगे की तैयारी कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने ये एक किलो मूली ली है। मूली को अच्छे से छील कर धो कर यहाँ पर मैंने एक कपड़े से पोंछ लिया है। तब इसे ग्रेट कर लेते हैं। तो ग्रेटर का जो ये मीडियम वाला साइज़ होता है, इससे हम यहाँ पर मूली को ग्रेट करेंगे। Muli ke paraathe बनाने में सबसे बड़ी दिक्कत यही है कि मूली पानी बहुत छोड़ती है, तो ये देखिए, जिसकी वजह से हमारे पराठे फट जाते हैं। तो यहाँ पर मैंने सारी मूली को ही ग्रेट कर लिया है। तो मैं इसमें डाल रही हूँ यहाँ पर ये आधी छोटी चम्मच नमक और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि मूली अपना सारा पानी एक ही बार में अच्छे से छोड़ दे और जब हम इसके पराठे बनाएं तो वो बिल्कुल फटे ना। मूली को हम पाँच मिनट के लिए इसी तरह से छोड़ देंगे ताकि ये अपना सारा पानी छोड़ दें। और चटनी बनाने के लिए मैंने मिक्सी का जार ले लिया और यहाँ पर लिए दो टमाटर। तो इसका ये ऊपर वाला हिस्सा काट लेंगे और टमाटर को यहाँ पर ये मोटा मोटा काट कर मिक्सी के जार में डाल देंगे। यहाँ पर मैंने दोनों टमाटर काट लिए हैं और यहाँ पर लिया मैंने थोड़ा सा हरा धनिया, तो इसे मैं डंठल के साथ ही मोटा मोटा काट कर मिक्सी के जार में डाल देती हूँ। यहाँ पर लिया मैंने ये तीन से चार लहसुन के पत्ते, तो इन्हें भी मैंने यहाँ पर काट कर ये मिक्सी के जार में डाल लिया है। तीन से चार हरी मिर्च, आधी छोटी चम्मच नमक या स्वाद अनुसार नमक और आधा चम्मच जीरा। इन सारी चीज़ों को हम बिल्कुल बारीक पीस लेंगे। और ये देखिए हमारे हरे धनिए की चटनी पीस कर तैयार है, तो इसे कटोरी में डाल लेते हैं। और ये देखिए हमारी एकदम तीखी चटपटी टमाटर और हरे धनिए की चटनी बनकर तैयार है। इधर मूली को रेस्ट पर रखे हुए भी पाँच मिनट हो चुके थे और इसने भी अपना पानी छोड़ दिया है, तो हम इसका सारा पानी निकाल लेंगे और इसे एक बाउल में इस तरह से अच्छे निचोड़ लेंगे। ये देखिए, आप चाहें तो किसी कॉटन के कपड़े में यहाँ पर मूली को डाल लीजिए और उसे एकदम से निचोड़ लीजिए, तो भी उसका सारा पानी आसानी से निकल जाएगा। ये देखिए, सारी मूली को इसी तरह से निचोड़ लेते हैं। ये देखिए, मूली को निचोड़ने के बाद इतना पानी निकला है ये। तो इस पानी को या तो आपने आटा नहीं गूँथा है तो आटा गूँथने में यूज़ कर लीजिए, या तो फिर आप कोई सब्ज़ी बना रहे हैं तो उसमें ग्रेवी में से डाल दीजिए, बहुत ही स्वादिष्ट बनकर तैयार होगी। यहाँ पर मूली को भी हमने अच्छे से निचोड़ कर ले लिया है तो इसमें बाकी सारी चीज़ें मिला लेते हैं। यहाँ पर ली है मैंने ये तीन हरी मिर्च तो इन्हें एकदम बारीक काट के मूली में डाल देंगे। साथ में डालेंगे थोड़ी सी बारीक कटी हरे धनिए की पत्तियाँ, आधी छोटी चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर, आधा छोटी चम्मच अजवाइन, एक चुटकी हींग और यहाँ पर लिया मैंने एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर और स्वाद अनुसार नमक। नमक हमने पहले मूली में भी डाला था और थोड़ा सा नमक हमने आटे में भी डाला है गूँथते हुए तो इस हिसाब से नमक हिसाब से ही लें। सारी चीज़ों को आपस में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको अभी भी लग रहा है कि आपकी मूली की स्टफिंग गीली है तो आप इसमें थोड़ा सा भुना हुआ बेसन डाल दीजिए। बेसन, एक चम्मच बेसन को तवे पर भून लीजिए, इसमें मिक्स कर लीजिए। या फिर आपके पास भुने हुए चने रखे हैं तो उसको भी मिक्सी में पीस कर उसे भी एक चम्मच इसमें मिला दीजिए। हल्दी मैंने इसमें नहीं डाली थी तो अब थोड़ी सी ऊपर से डाल ली है। अगर आप और ज़्यादा इसे चटपटा बनाना चाहते हैं तो ऊपर से इसमें थोड़ी सी लाल मिर्च और डाल दीजिए, मैंने नहीं डाली है क्योंकि हम लोग ज़्यादा तीखा खाना पसंद नहीं करते हैं तो सारी चीज़ों को आपस में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए हमारे यहाँ पर ये मूली की स्टफिंग भी बनकर तैयार हो चुकी है और आटे को रेस्ट पर भी रखे हुए दस मिनट हो चुके हैं तो इसे एक बार फिर से अच्छे से मसल लेंगे। पराठे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक लोई ले ली है। तो जिस तरह से हम नॉर्मल घर में पराठा बनाने के लिए लेते हैं, उसी तरह से एक बड़ी सी लोई लेनी है। सूखे आटे में लपेट लेंगे और इसे इस तरह से हाथों की सहायता से कटोरी की शेप में बड़ा कर लेंगे। अब मैंने इसमें यहाँ पर दो से तीन चम्मच स्टफिंग भर दिए हैं, ये देखिए। हल्के हाथों से दबाते हुए साइड से हम इस पराठे को बंद कर लेंगे, ये देखिए। ये लोहे के ऊपर जो थोड़ा सा आटा है, आप चाहिए तो इसे निकाल लीजिए इस तरह से या फिर इसी में दबा दीजिए। लोई पर फिर से थोड़ा सा ये सूखा आटा लगा लेंगे और पहले हम इसे हाथों से ही थोड़ा बड़ा करेंगे ताकि जब हम बेलें तो इसकी स्टफिंग बाहर ना निकले। ये देखिए, और बिल्कुल हल्के हाथों से बेलन चलाते हुए हम यहाँ पर इस पराठे को बेल कर तैयार कर लेंगे। ये देखिए, बिल्कुल भी हमारा पराठा नहीं फटा है। और ये देखिए देखिए कहीं से भी इसमें मूली की स्टफिंग ये बाहर नहीं निकली है, अच्छे से बेल चुका है। ये देखिए ये देखिए, बाकी सारे पराठे भी हम इसी तरह से बेल कर तैयार कर लेंगे। तो गैस पर तवा भी हमारा गर्म हो चुका है तो इस पर हम पराठे सेक लेंगे। पाँच से सात सेकंड पराठे को एक तरफ से सेकने के बाद हम इसे पलट लेंगे। अब आप इसके ऊपर घी या तेल जो भी खाना पसंद करें वो लगा लीजिए ऊपर से। इसे फिर से पलट लेंगे और दोनों तरफ से इस पर घी या तेल लगा लेंगे। और इस तरह से इसे चारों तरफ से इसके किनारों को दबाते हुए हम इसे सेक लेंगे ताकि पराठा किनारे से कच्चा ना रह जाए।
और ये देखिए पराठा हमारा अच्छे से सिक कर तैयार हो चुका है तो इसे निकाल लेते हैं। और एक पराठा मैं और आपको सेक कर दिखाती हूँ। देखिए ये पराठा भी बिल्कुल नहीं फटा है। तो आप भी इसी तरह से सारे पराठे बनाकर तैयार कर सकते हैं, एक भी पराठा नहीं फटेगा। ये देखिए ये देखिए मैंने पराठे सेक लिए हैं। ये देखिए बिना फटे गर्मा गर्म हमारे ये स्वादिष्ट Muli ke paraathe बनकर तैयार है। मैं आपको दिखाती हूँ हरी चटनी, धनिया की चटनी के साथ। ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं खाने में। ये देखिए, तो आप भी ये Muli ke paraathe बनाइएगा और मुझे बताइएगा कि आपके पराठे कैसे बने हैं। और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।